आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि मान लो कि एक f(x है ना, वो x cube minus three x plus k के इक्वल है, ठीक है, और ये f x equal to zero. ये बोल रहा है कि वैल्यूज ऑफ के हमको बताओ जिससे लिए ये जो इक्वेशन के Exactly वन root हो, ठीक है, और वो भी क्या हो, negative में हो। तो हमें के बतानी है कि के किसमें बिलोंग करेगा, ठीक है। तो चलो देखो, अगर मैं मान लूँ कि कोई एक एच एक्स है, ठीक है, अब वो कितना है, वो एक्स क्यूब माइनस में थ्री एक्स के इक्वल है बस, ठीक है, और एक जी एक्स है, वो मान लेता हूँ मैं कि वो माइनस ऑफ के के इक्वल है। तो अगर मैं h x is equal to g x करूँ, h x is equal to g x करूँ, तो क्या आएगा देख लो, x cube minus three x is equal to minus of k, इसका मतलब x cube minus three x plus में के, ये थ्री एक्स है, ठीक है, और इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। इसको अच्छे से लिख लेते हैं। चलो, तो ये थ्री एक्स है, three x plus k is equal to zero ये है। तो मतलब कि जहाँ पर h x is equal to g x अगर इक्वल हो रहा है, वहाँ पर ये इक्वल, ये इक्वल टू जीरो होगा, और यही अपना कितना है, f(x है। तो मतलब कि अगर ये जितने जितने वैल्यू पर ये दोनों इक्वल होंगे एच एक्स और जी एक्स, उतने ही इसके root आएंगे, है कि नहीं। तो मैं बस इसी कॉन्सेप्ट का यूज करते हुए इसको करता हूँ। तो देखो मैं क्या करता हूँ कि पहले एच एक्स का ये ग्राफ प्लॉट करता हूँ। मैं देख लेता हूँ कि पहले ये जीरो कब होता है। तो h x equal to zero कब होगा, जब x cube minus three x ये इक्वल होगा जीरो के, इसका मतलब एक्स को कॉमन किया तो एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री इक्वल टू जीरो, इसका मतलब कि एक्स इक्वल टू जीरो होगा और x equal to plus minus of one root of three होगा, ठीक है। तो इसका साइन अगर देखना है कि ये पॉजिटिव है कि negative है एच एक्स, उसके हिसाब से, तो यहाँ पर minus of one root three होगा और ये जीरो होगा और ये वन रूट ऑफ थ्री होगा। तो देखो ये अपना एच एक्स जो है, इसको मैं लिख सकता हूँ क्या कि x into x plus under root of three और x minus of one root of three लिख सकता हूँ, ठीक है, लिख सकता हूँ। तो चलो देखो, तो अगर ये x की value under root of three minus under root of three से छोटा है, तो इसका मतलब ये तीनों तीनों क्या होंगे, एक negative होंगे, एक negative वैल्यू देंगे तो ये negative होगा। अब क्या करो कि अल्टरनेट चलते रहो, तो ये अल्टरनेट वैल्यू देता रहेगा, तो ये माइनस होगा और ये प्लस होगा और ये माइनस होगा और ये प्लस होगा, मतलब इन दोनों के बीच में ना ये negative वैल्यू देगा अपना फंक्शन एच एक्स, ठीक है। तो इसका मैं ग्राफ प्लॉट करने की कोशिश करता हूँ। ग्राफ भी कुछ इसी तरह से होगा, क्योंकि देख लो negative पॉजिटिव ऐसे ही देता है।
तो लो ये लो, मेरा एक्सिस बन गया, ठीक है। अब मैं इसका ग्राफ प्लॉट करने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर है अपना ज़ीरो पॉइंट, ठीक है, और यहाँ पर है माइनस ऑफ अंडर रूट थ्री और यहाँ पर है अंडर रूट ऑफ थ्री, ठीक। तो अंडर रूट ऑफ थ्री से माइनस अंडर रूट थ्री से छोटा में ये negative वैल्यू दे रहा है, मतलब कुछ इस तरह से गया होगा, और इस पर यहाँ पे टच करना है तो इसका मतलब कुछ करके भी ऐसे करके आया ही होगा, ठीक है। और यहाँ पर भी टच करना है, ऊपर जाना है, मतलब ये ऐसे, क्योंकि यहाँ पर negative वैल्यू चाहिए और यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यू चाहिए, ठीक है, इसकी तरह। चलो अब देखो, अब क्या करना है कि मुझे पहले ये मैं देख लेता हूँ कि ये पॉइंट क्या है, ये जहाँ पर ऐसे है, ठीक है। तो ये पॉइंट कौन सा होगा, जहाँ पर ये क्या होगा, यहाँ पर देखो स्लोप जो होगा अपने फंक्शन का, मतलब अपने एच एक्स का, ये अपना एच एक्स के इक्वल है, ठीक है। ये और एच एक्स क्या है, एक्स क्यूब माइनस में थ्री एक्स है, ठीक है। तो ये अपना एच एक्स कहाँ पे, ये यहाँ पर स्लोप जो होगा जीरो होगा। स्लोप क्या होगा, इसका डिफरेंशिएशन, तो एच एच डैक्स एक्स करूँ और इसको मैं जीरो के इक्वल कर दूँ तो ये वैल्यू आ जाएगा हमारे पास कि ये किस पर जीरो हो रहा है। तो देखो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री इक्वल टू जीरो, इसका मतलब एक्स स्क्वायर माइनस में वन इक्वल टू जीरो, इसका मतलब एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, प्लस माइनस वन, इसका मतलब ये वैल्यू होगी वन और ये होगी माइनस ऑफ वन, ठीक है। अब देखो यहाँ पर वन पर कितना वैल्यू आएगा वो भी मैं देख लेता हूँ। तो देखो एच ऑफ वन अगर मैं निकालूँ तो वो कितना आएगा, देखो वन माइनस में थ्री, इसका मतलब माइनस में टू आएगा। तो यहाँ पर आएगा कौन सी वैल्यू, माइनस टू आएगी, यहाँ पर माइनस टू आएगी। इसी तरह निकालेंगे तो ये आएगी अपनी टू आएगी यहाँ पर, ठीक है। तो चलो ये अपना टू वाली लाइन होगी इस तरह से, ये मैं बढ़ा देता हूँ इस लाइन को, ठीक है। अब देखो मुझे क्या कहा गया है, मुझे कहा गया है कि Exactly वन root चाहिए, और वो भी क्या चाहिए ना, negative चाहिए, ठीक है। तो अपना जी एक्स जो है, जी एक्स वो क्या है, माइनस ऑफ के है, कोई एक कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है, पॉजिटिव negative कुछ भी हो सकता है। तो जी एक्स मुझे एक root चाहिए और वो भी negative root चाहिए, इसका मतलब क्या होता है, और negative root, ये root का क्या मतलब होता है कि f(x और जी एक्स, मतलब एच एक्स और ये जी एक्स दोनों आपस में बराबर होना चाहिए। और ये जी एक्स का जो ग्राफ होगा वो एक कांस्टेंट, मतलब y equal to c type का ग्राफ होगा, मतलब एक्स एक्सिस के पैरेलल ग्राफ होगा, ठीक है। तो अगर मैं ग्राफ इस तरह से बनाऊं, यहाँ पर बनाऊं, ये देखो अपना माइनस टू वाली है, ठीक है, ये अपना माइनस टू वाली है, ठीक है। तो ये अगर मैं मान लूँ कि ये जी एक्स था, ठीक है, ये अगर जी एक्स के इक्वल है और ये कितना है, माइनस टू है, तो ऐसा करने पर मेरा जो root आएगा वो कितना आएगा? देखो root क्या होते हैं, जहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को कट करें, ये दोनों ग्राफ, तो ये यहाँ पर एक टच करेगा और यहाँ पे टच करेगा, तो उतने ही root मिलेंगे। हम यहाँ पर दो root मिल गए, इसका मतलब हमको कितना चाहिए था, सिर्फ एक root चाहिए था, ठीक है। तो एक root का पॉसिबल है। ये अगर ग्राफ ऐसे जा रही है नीचे की तरफ, ठीक है, ये ग्राफ ऐसे नीचे की तरफ जा रही है, तो एक root का पॉसिबल है। जब अपना जी एक्स इससे नीचे कहीं हो, इसका ग्राफ कहीं इससे नीचे हो, इस तरह से हो, तो एक ग्राफ पॉसिबल है। देख लो, सिर्फ एक ही जगह कट कर रहा है, मतलब एक ही पॉइंट मिलेगा, एक ही root मिलेगा। और इसी तरह अगर यहाँ से ऊपर तनी सा अगर मैं जी एक्स ले, ले लूँ इधर, तो यहाँ पर भी देखो एक ही root मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो root मिलेगा ये देखो ये होगा root, और यहाँ पे जो root मिलेगा ये होगा root, ठीक है। तो ये तो पॉजिटिव root मिलेगा यहाँ पर, क्योंकि x की वैल्यू यहाँ पर पॉजिटिव है, लेकिन यहाँ पर negative x negative root मिलेगा, है कि नहीं, negative root मिलेगा। तो इसका मतलब कि मेरी जो ये जी एक्स होनी चाहिए ना, वो जी एक्स टू तो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि टू पर दो वैल्यू आ जाएगा। टू से थोड़ा सा मतलब माइनस ऑफ टू से, माइनस ऑफ टू से थोड़ा सा छोटा होना चाहिए। इसका मतलब कि मेरा जी एक्स जो होना चाहिए वो छोटा होना चाहिए माइनस ऑफ टू से, और जी एक्स क्या है, माइनस के है, और ये होना चाहिए माइनस ऑफ टू से छोटा, ठीक है। अगर माइनस से मल्टीप्लिकेशन कर दूँ तो साइन रिवर्स हो जाएगा, और ये हो जाएगा के हो जाएगा, और ये ग्रेटर देन टू हो जाएगा। इसका मतलब के की वैल्यू कितनी आ गई है, टू टू इन्फिनिटी। इसके लिए हमारा जो आ, हमारा जो फंक्शन हमारा जो फंक्शन गिवन है, ये ये जो फंक्शन गिवन है, इसके सिर्फ वन root मिलेंगे, वो भी negative. तो two to infinity option number first क्या है, सही है। होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।